Mithun Chakraborty ने फ़िल्म इंडस्ट्री में बहुत स्ट्रगल किया है। अपने स्ट्रगल के दिनों में Mithun chakraborty की मुलाकात सलमान के पिता से हुई थी और इस मुलाकात से Mithun chakraborty को बड़ा फ़ायदा भी हुआ था। सलीम खान ने Mithun chakraborty को बड़ा कांटेक्ट दिलवाया था इंडस्ट्री में। ये बात तब की है जब Mithun chakraborty के पास खाने के पैसे भी नहीं थे और ना ही काम था। मुंबई में एक टेलर की शॉप थी, प्ले बॉय टेलर शॉप, जहां पर फ़िल्म इंडस्ट्री के ज्यादातर लोग कपड़े सिलवाने जाते थे। Mithun chakraborty अक्सर उस शॉप पर जाया करते थे, वहां भी नेटवर्किंग हो जाए इसीलिए। एक दिन वहां पर सलीम खान पहुंचे, सलमान खान के पिता। Mithun chakraborty उन्हें देख रहे थे और सलीम खान भी उन्हें देख रहे थे। तब सलीम खान ने Mithun chakraborty को देखकर कहा कि तुम्हारे चेहरे में कुछ अलग बात नजर आती है, तुम एक्टिंग करने के लिए आए हो। तब मिथुन ने कहा कि हाँ, मैं एक्टिंग करना चाहता हूँ, मैं एफटीआईआई से ग्रेजुएट हूँ, लेकिन मेरे पास काम नहीं है, मुझे प्लीज काम दिलवा दीजिए। तब सलीम खान ने कहा कि तुम्हारा काम Yash Chopra कर सकते हैं। Yash Chopra इस वक्त एक फिल्म बना रहे हैं और उन्हें एक लड़के की जरूरत है, उनसे जाकर मिलो और उनके सामने मेरा नाम ले लेना। Mithun chakraborty एक स्ट्रगलर थे और डायरेक्ट उन्हें Yash Chopra से मिलने का कांटेक्ट मिल गया था, ये बड़ी बात थी, वरना Yash Chopra से मिलने में ही महीनों लग जाया करते थे। बस सलीम साहब के कहने पर Mithun chakraborty Yash Chopra से मिलने गए। उस वक्त Yash Chopra फ़िल्म बना रहे थे त्रिशूल और इस फ़िल्म में लीड एक्टर के लिए वो ऑलरेडी अमिताभ बच्चन को ले चुके थे। एक दूसरे लड़के की जगह खाली थी, वहां पर मिथुन का चांस लगने वाला था, लेकिन बाद में उनकी जगह sachinpilgaonkar को ले लिया गया। Mithun chakraborty इस बात से नाराज तो हुए, लेकिन उन्हें इस बात की खुशी थी कि सलीम खान साहब ने उन्हें स्ट्रगल के दौर में मदद की, Yash Chopra का कांटेक्ट दिलवाया और वो Yash Chopra जैसे फिल्म मेकर से उस टाइम में जाकर मिले भी।